Hello dear students, myself Prahalad, फिर से आज हम लोग बेटा आपके लिए यहाँ पे हम लोग PLATYHELMINTHES के CLASSIFICATIONS के लिए हमने पिछले क्लास में आपको देखा था PLATYHELMINTHES का कैरेक्टर कि आखिरकार PLATYHELMINTHES के जनरल कैरेक्टर क्या होते हैं और किस तरीके से वो हमारे फाइलम को कंप्लीट करते हैं। और हमने ये भी देखा था कि PLATYHELMINTHES के फाइलम में कौन-कौन से ऐसे कैरेक्टर्स हैं जो हमारे लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट्स हैं, हमने उनके बारे में बात कर रखा था। अब हम बात करते हैं, आज उसका नेक्स्ट वीडियो है, यहाँ पे हम बात करेंगे CLASSIFICATION ऑफ PLATYHELMINTHES। ठीक है, तो सभी को हैप्पी वाला गुड मॉर्निंग बेटा। आ जाओ सब लोग Classes के अंदर। आप जो भी वीडियो जहाँ से भी देख रहे हैं आप एक बार हमें बताएँ कि सर हम बीएससी के स्टूडेंट्स हैं कि एमएससी के स्टूडेंट्स हैं, कि हमें टीजीटी देना है, कि हमें नेट एग्जाम देने हैं। ये चारों के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। यानी ये क्लास आपको, चाहे मैं किसी भी प्लेलिस्ट में आपको ये क्लास रख दूं, चाहे वो बीएससी क्लास हो, चाहे वो एमएससी क्लास हो, चाहे वो और टीजीटी का हो, चाहे वो लाइफ साइंस का कोई एग्जाम्स हो, उनके अंदर ये क्वेश्चंस यदि CLASSIFICATIONS के बारे में पूछता है तो PLATYHELMINTHES काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है। ठीक है, आ जाओ बेटा सभी को। ओके, बीएससी स्टूडेंट्स के लिए तो ऑलरेडी बेटा वो काफ़ी ये, अ, यूजफुल होने वाला है। ठीक है, चलिए बेटा, अ, Classes स्टार्ट करते हैं। तो आपको एक काम करना है, ये वीडियो को अपने ग्रुप में शेयर कर देना है और इसके साथ साथ अभी नए हैं इन चैनल को, अभी कुछ लोग बच्चे कहते हैं सर हम लोग को, अ, जो नोटिफिकेशन है वो मिल ही नहीं पाता। नोटिफिकेशन कैसे मिल पाएगा जब बेल आइकन को प्रेस करोगे, सब्सक्राइब किए रहोगे तो तो मिलेगा। तो ये काम कर लो कि बेल आइकन को प्रेस कर लो, उसके साथ उसको सब्सक्राइब कर लो, ताकि आने वाले जो नोटिफिकेशंस हैं उनके बारे में हम आपको इन्फॉर्मेशन जितने भी हैं उनको दे सके। और बेटा एक चीज़ है कि दूसरा कि वीडियो को लाइक तो जरूर कर दिया करो ना। अटेंडेंस का मतलब ही होता है लाइक रेट, वो पता करते हैं कि कितने बच्चे उस समय पढ़ रहे थे। ठीक है, क्या कितने बच्चे उस समय पढ़ रहे थे, उनके लाइक रेट के बारे में हमें जानकारी होनी चाहिए। तो प्लीज आपका जो वर्क है आप कीजिए और हमारा जो वर्क है हम कंटिन्यू आपके साथ। अब एक तारीख से आठ या दस क्लास हमारे चैनल पे डेली दिए जाएंगे और पूरा दिन भर चैनल चलेगा लाइव। उसमें केमिस्ट्री Classes होंगी, उसमें बॉटनी Classes होंगी, उसमें ZOOLOGY होंगे, बीएससी होगा, एमएससी होगा, यूपी बीएससी होगा, उसके बाद बिहार की बीएससी होगा, एमपी बीएससी होगा। यानी हम लोग ज़्यादा ज़्यादा कवर करने की कोशिश कर रहे हैं, यानी ज़्यादा ज़्यादा स्टूडेंट्स हमारे पास जुड़ पाएँ और हम उनको काफ़ी अच्छे तरीके से सहयोग कर पाएँ। ये सारा सारा चीज़ होता है। ठीक है सर, आपका ऐप हमने डाउनलोड किया है, उसमें क्या करूं? ओके खुशी, बाद में बात करते हैं बेटा। ठीक है, बाद में इस सेशंस के लास्ट में हम बात करेंगे कि आखिरकार ऐप डाउनलोड कर लियो तो कोर्स में विजिट करो और कोर्स में यदि हमारे, अ, कोर्सेज को पेड कोर्स थोड़ा पैसा देना चाहते हो, मेरे को भी दक्षिणा थोड़ा देना चाहते हो तो वहाँ पे पेड कोर्स ले सकते हो और उसमें ZOOLOGY बॉटनी केमिस्ट्री के सारे नोट्स दिए गए हैं और सारे के सारे नोट्स के साथ साथ और वहाँ पे पूरे के पूरे, अ, यूनिट वाइज उनके, अ, पेपर डाले गए हैं और यूनिट वाइज सारे वीडियो मिल जाएंगे। ठीक।
और हम लोग कोशिश करेंगे कि एमसीक्यू भी आपको जल्द से जल्द लेके आए ताकि आपको प्रॉफिट हो एमसीक्यू करने में। ये पूरा CLASSIFICATION जब खत्म हो जाएगा बेटा ना, या मतलब पूरा CLASSIFICATION खत्म हो जाएगा तो हम एमसीक्यू के चार सेशंस में फर्स्ट यूनिट का सारा क्वेश्चंस कंप्लीट कर लेंगे, ठीक है। हिंदी में कंप्लीट करेंगे क्योंकि बच्चे का लगातार कंप्लेन कर रहे हैं कि सर हिंदी वालों को भी थोड़ा करिए, तो हिंदी इंग्लिश दोनों में पूरा मल्टीपल चॉइस किया जाएगा ताकि आपको कोई परेशानी ना हो, ठीक है बेटा। चलते हैं, शुरू करते हैं आज का ये क्लास, ठीक, शुरू करें। चलो हम देखेंगे आज इस क्लास के अंदर किसके बारे में बेटा, यहाँ पे देखेंगे CLASSIFICATION ऑफ PLATYHELMINTHES। तो आप आज अपना नोट्स बनाना शुरू कर दो और नोट्स में सबसे पहले लिख लो CLASSIFICATION ऑफ PLATYHELMINTHES। हमने PLATYHELMINTHES में देखा था कि इनके अंदर हमने तीन अलग-अलग ग्रुप्स के बारे में बात किया था, ठीक। क्या किया था हमने, तीन अलग-अलग ग्रुप्स के बारे में बात किया था, क्या क्या किया था सबके बारे में यहाँ पे बातचीत होगा। अभी क्या कह रहा है कि अकॉर्डिंग टू ईयरली क्लासिफिकेशंस, यानी जो पहले की CLASSIFICATION सिस्टम थी, क्या थी, जो प्रारंभिक CLASSIFICATION सिस्टम था, प्रारंभिक CLASSIFICATION सिस्टम में पूरे के पूरे जो फ्लैट वर्म थे यानी PLATYHELMINTHES था, PLATYHELMINTHES को जो हम डिवाइड करना शुरू किए बेटा, तो इनको चार अलग-अलग ग्रुप में, कितने बेटा, चार अलग-अलग ग्रुप में हम इनको डिवाइड कर लिए। पहला हमारे पास आया टुबेलेरिया, क्या आया, पहला ग्रुप हमारे पास क्या बना, टुबेलेरिया बना। टुबेलेरिया या टबेलोरिया बोलते हैं इसको, टबेलोरिया, टबेलोरिया बना। दूसरा हमारे पास ट्रेमेटोडा बना। तीसरा हमारे पास मोनो, क्या बोलते हैं इसको, मोनोजी, मोनोजीनिया बना। और चौथा हमारे पास सिस्टोडा बना। तो ये चार अलग-अलग क्या बने, इन सारों को हम लोग ग्रुप का नाम दिए। क्या बोले बेटा, इनको हमने ग्रुप्स का नाम दिया। ये सारे क्या हैं, ये हमारा ग्रुप वन था, क्या था, ये ग्रुप वन था। और ये हमारे पास क्या था, ये हमारे पास दूसरा, आ, दूसरा पॉइंट कहता है, ये हमारे पास ग्रुप टू था, ये हमारे पास क्या था, ये हमारे पास ग्रुप थर्ड था, और ये हमारे पास क्या था, ग्रुप फोर था। ये चार अलग-अलग हमें ग्रुप मिले कब, जब ईयरली CLASSIFICATION सिस्टम आया था तब। ईयरली CLASSIFICATION सिस्टम मतलब प्रारंभिक समय में जब हम PLATYHELMINTHES को डिवाइड करना शुरू किए थे तब ये कहानी हमें मिली थी, यानी ये ग्रुप हमें देखने के लिए मिले थे और सबके कैरेक्टर के बारे में डिस्कस किया गया था। लेकिन थोड़ा सा यहाँ पे फैलो जो जेनेटिकली कनेक्टिविटी है उनको देखा गया, यानी उनके जेनेटिक्स और रीजन्स को देखा गया, तब जाके यहाँ पे थोड़ा करेक्ट किया गया क्लासिफिकेशंस को। क्या CLASSIFICATION को और थोड़ा सा करेक्ट किया गया, किसके द्वारा करेक्ट किया गया बेटा, यहाँ पे एक आ, आ, कह सकते हो कि टेक्सोनॉमिस्ट, क्या टेक्सोनॉमिस्ट आते हैं, इन टेक्सोनॉमिस्ट के भाई साहब में इसको बोलते हैं अह, क्या बोलते हैं, अहलस, अहलस कि अहलर्स, अहलर्स ने क्या किया, सबसे पहले जो CLASSIFICATION प्रा-, प्राचीन CLASSIFICATION था या पहले का जो CLASSIFICATION था उस CLASSIFICATION को थोड़ा सा करेक्ट करने की कोशिश किया और एक लॉन्ग CLASSIFICATION सिस्टम को प्रपोज किया, ठीक है। कौन किया था बेटा, अहलर्स ने किया था। कब किया था, ये किया था उन्नीस सौ पंचानवे में। तो बेटा ये वाला पॉइंट जो होगा वो आईएमपी करके आप नोट कर लीजिएगा कि जो हमारा PLATYHELMINTHES है, PLATYHELMINTHES के CLASSIFICATION करने के बाद हमें पुनः उसको CLASSIFICATION किया गया अहलर्स द्वारा, कब, 1995 में। अब यहाँ पे क्या बोला गया, यहाँ पे हम लोगों ने पूरे के पूरे जितने भी पॉलीफाइटिक ऑर्गेनिज्म थे या कह सकते हो कि हाँ पॉलीफाइट फाइल फाइलेटिक बोल दो, पॉलीफाइलेटिक के फॉर्म में बोला जाए तो हमने यहाँ पे देखा कि जो टर्बुलेरिया था या टर्बुलेरिया था, टर्बुलेरिया को अधिक से अधिक ऑर्डर के अंदर इनको डिवाइड किया गया, यानी एक दर्जन से ज्यादा इनको ऑर्डर में इनको डिवाइड कर लिया गया। और वहां पे हमने ये भी देखा कि जब हमने टर्बुलेरिया को अलग-अलग ऑर्डर में डिवाइड किया, उसके बाद कह रहा है ना वाज स्लिप्ड इनटू द, ठीक है, आ, क्या कह रहा है, डोजन ऑर्डर, क्या डर्जन ऑर्डर एंड ट्रेमेटोडा एंड मैग्नोजेनिया, क्या है, ट्रेमेटोडा और मैग्नोजेनिया को कंबाइन कर दिया गया और सिस्टोडा को अलग से ग्रुप के अंदर डिवाइड कर दिया गया, किसके अंदर, ऑर्डर जो हमारे पास नया ऑर्डर और न्यू डर्माटा था, न्यू डर्माटा के अंदर इनको डेवलप किया गया। यानी कहने कहने बेटा यहाँ पे इनके तीन हमारे Classes बन गए, क्या बन गए, तीन हमारे Classes बन गए। कौन बना, एक तो टिबुलेरिया बन गया और एक तो हमारे पास क्या था, ये जो मोनोजीनिया था उसको इंक्लूड कर दिया गया किसके, ट्रिमेटोडा के अंदर, ठीक है। और जो हमारे पास सिस्टोडा था, सिस्टोडा को हम लोगों ने क्या किया, अलग से इनको और डाल दिया, यानी अलग एक फाइलम का मतलब एक क्लास के अंदर डाल दिया और उसके अंदर हमने एक ऑर्डर रख दिया किसके, यहाँ पे नियोडर्माटा को, ठीक है। क्या कर दिया गया उनको, एक नए ऑर्डर के रूप में उनको डेवलप किया गया नियोडर्माटा। तो आपको क्या ध्यान देना है, आपको ये ध्यान देना है कि जब ईयरली CLASSIFICATION होता था तो यहाँ पे चार हमारे पास क्या थे, चार ग्रुप थे, एक टुबेलेरिया था, एक हमारे पास ट्रेमेटोडा था, उसके बाद एक हमारे पास मोनोजीनिया था, एक हमारे पास सिस्टोडा था। लेकिन अहलर्स ने क्या किया, 1995 में उनके सारे जेनेटिकली ऑर्डर को देखा और उनके बाद उन्हें पुनः से क्लासीफाई किया, संशोधित किया और संशोधित करने में उन्होंने क्या किया, टर्बेरिया को तो ठीक ठीक रखने दिया, लेकिन उन्होंने क्या किया, मोनोजीनिया को ट्रिमेटोडा के अंदर क्या किया, मर्ज कर दिया और जो सिस्टोडा था उसको अलग से कंबाइन करके एक नए ऑर्डर के फॉर्म में उनको डेवलप कर दिया, ठीक है। और इसके बाद अलग-अलग साइंटिस्टों ने अलग-अलग या अलग-अलग जो CLASSIFICATION के प्रेजेंटेशन थे वो अलग-अलग हुए, लेकिन उन पे बहुत ज्यादा उन पे जोर नहीं दिया गया। यानी इंट्रोडक्शन जब लिखना होगा तो आप इसके बारे में, यानी जो खासकर B.Sc के बच्चे होंगे और m.sc के बच्चे होंगे, यदि वो नोट्स बना रहे होंगे तो ये नोट्स बनाते समय ये वाला पॉइंट आपके लिए काफी इंपॉर्टेंट होगा। आप, अ, इंट्रोडक्शन ऑफ PLATYHELMINTHES जब करेंगे तो ये आप बताएंगे कि इंट्रोडक्शन ऑफ PLATYHELMINTHES विद CLASSIFICATION के साथ जाएंगे तो ये आपको सही तरीके से करना पड़ेगा, ठीक है। अच्छा प्रियंका पॉल, ओके सर आप माइनर बॉटनी कब पढ़ाएंगे? माइनर बॉटनी बेटा पढ़ाएंगे, जल्द स्टार्ट होगा, एक तारीख से सारे Classes स्टार्ट हो जाएंगे, कोई डाउट नहीं है, ठीक है।
अच्छा हिंदी भी बोलते हैं, ठीक, कोई दिक्कत नहीं, हिंदी बोल देते हैं बीच बीच में, ट्रिमेटोडा टेबलेरिया तो बोल ही रहे हैं ना। हिंदी देखो, मेरे को हिंदी ना बेटा ट्रांसलेट पूरा करना पड़ता है, इसलिए बड़ा प्रॉब्लम होती है ना। मैं तो इसको बस केवल हिंदी जो लिखा रहता है उसी को एक्सप्लेन कर देता हूँ हिंदी में, ताकि आप बेहतर समझ पाए। आप पूरा हिंदी बोलवाओगे तो नहीं हो पाएगा ना बेटा। हिंदी क्लास हम लोग अलग से लेने वाले हैं, अभी कोशिश कर रहे हैं कि हिंदी का क्लास अलग से लें तो आपको काफ़ी फायदा हो उसका, कोशिश किया जाएगा। बट आप ना मेरे साथ पढ़ो, इंग्लिश हिंदी दोनों पढ़ो, जैसे पढ़ा रहा हूँ ना वैसे पढ़ते रहो, बस आदत हो जाएगी ना तो सब चीज़ बेटर लगे लगेगा ना, कोई दिक्कत ही नहीं होगा, ठीक है। क्या होगा, कोई दिक्कत नहीं होगा। आप इंग्लिश को इतना अच्छे समझने लगोगे ना कि भाई ये तो भाई हमारे घर का है। बस एक semesters दो semesters के अंदर आप सारी चीज़ें समझ जाओगे। जो बाकी सेमेस्टर्स के पेपर होंगे ना वो काफ़ी डेवलप कर सकते हो। हम लोग भी यूपी बोर्ड के रहे हैं, हम लोग भी हिंदी मीडियम के रहे हैं, ऐसा नहीं कि हम लोग बहुत सीबीएसई बोर्ड से पढ़ के आए हैं या ऐसा फैमिली है जहाँ पे बैकग्राउंड हमारा इंग्लिश का है, ऐसा कुछ नहीं था, सारा हिंदी मीडियम में ही पढ़ के आए हैं। अब धीरे धीरे आदत हो गया, किताब लिखते लिखते आदत हो गया, कुछ पढ़ते पढ़ते, कुछ पढ़ाते पढ़ाते वो आदत हो गया, धीरे धीरे आपकी भी आदत हो जाएगी, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। अब इसको स्क्रीनशॉट कर लो बेटा, जिसके पास हो पा रहा है, एप्लीकेशंस के बच्चे तो नहीं कर पाएंगे, बट जो हमारे वेबसाइट्स के बच्चे हैं वो इनको अच्छे से कर सकते हैं, ठीक। ओके, केमिस्ट्री में क्या पढ़ना है प्लीज बता दो। ठीक है बेटा, मैं सिलेबस डिस्कस करा देता हूँ, ठीक है। Okay okay okay, good morning सभी को, आ जाओ। अब देखो ये हमारे पास फ्लो चार्ट है, क्या है बेटा, ये हमने फ्लो चार्ट बनाया है, जो हमारे एप्लीकेशंस के बच्चे हैं उनके लिए काफ़ी अच्छा होगा ये। आप इसको सही से जूम करके अच्छे से सफ़ेद पेपर पे क्या एक फोर ए फोर पेपर लीजिएगा। जितना भी मैंने CLASSIFICATION कराया है, मैं पहले बता रहा हूं, मैंने जितना भी CLASSIFICATION कराया है लगभग सबके सब CLASSIFICATIONS के अंदर मैंने सबका एक बेहतर, अगली बार ये नहीं बनाया था बट इस बार जब नोट्स हम लोग बना रहे हैं एमएससी और B.Sc के लिए, तो उनमें CLASSIFICATION करते समय हम फ्लो चार्ट हम खुद ही बनाते हैं बैठ के, ताकि जो हमारे स्टूडेंट्स हैं वो एक टाइम के अंदर ही सारे ग्रुप सारे ऑर्डर के बारे में डिस्कस कर लें कि सारे Classes कैसे हैं, उनके अंदर सब Classes कैसे हैं, उनके अंदर उनके ऑर्डर कैसे हैं, क्योंकि ऑर्डर तक हमको पढ़ना पड़ता है हमारे CLASSIFICATION सिस्टम में, हमारे ऑर्डर और सब ऑर्डर के बारे में डिस्कस होता है, ठीक है। सर 2023 से 2027 के सेशंस में कौन बुक पढ़ा रहे हैं?
बेटा बुक मत पढ़ो, ठीक है, Classes लेते रहो, बुक की कोई जरूरत नहीं है, ठीक। अभी हम लोग बुक अगले साल लॉन्च करेंगे। देखो सफिशियंट ना बुक नहीं है मार्केट में, मैं बता रहा हूं, मैं देखो मैं अपनी प्रचार नहीं कर रहा हूं, बट मैं डायरेक्टली बोल रहा हूं कि मेरे पास ऐसा कोई पब्लिकेशन नहीं होगा जिसकी पब्लिकेशन की बुक ना हो, क्योंकि हम लोग ऑथर हैं तो हम लोग लिखते रहते हैं, तो देखते रहते हैं बाकी लोगों को कि बाकी लोग कैसे लिख रहे हैं मार्केट में, ठीक। तो उनका जब हम लोग पढ़ते हैं तो किसी में कुछ चीज़ें बेहतर मिलती है, तो किसी में कुछ चीज़ें, किसी में पिक्चर अच्छा है तो किसी में कंटेंट अच्छा नहीं, किसी में कंटेंट है तो इतना ज़्यादा कर दिए तो बच्चे पढ़ नहीं पाते, किसी में कम है और इतना कम कर दिए हैं कि सम, वो प्रूफ ही नहीं हो पा रहा है, किसी में फिगर तो ऐसा दे दिए हैं कि भैया वो क्लियर ही नहीं हो रहा है कि वो क्या कहना चाह रहा है, तो बड़ा प्रॉब्लम होता है। तो प्लीज आप कोई डाउट नहीं है, पूरा क्लास अटेंड करो, पूरा पूरा क्लास अटेंड करना। आपको एक से लेकर शुरू, मतलब एक यूनिट से पहले क्लास से लेकर अंतिम जब क्लास होगा तहां तक अटेंड करना। आपको परीक्षा में कोई एक परसेंट की दिक्कत होगी तो बताना फिर दोबारा सेकेंड semesters में, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं होगा, ठीक। आगे अभी PLATYHELMINTHES की बात करते हैं बेटा, क्या बात करते हैं, PLATYHELMINTHES। हमने क्या देखा कि PLATYHELMINTHES के तीन क्लास बने, ठीक है, क्या बने, तीन Classes बने मॉडर्न थ्योरी के बेसिस पे। जब ये तीन क्लास बने, एक तो ट्यूबुलेरिया बन गया, क्या बन गया, एक तो ट्यूबुलेरिया बन गया, दूसरा हमारे पास ट्रेमेटोडा था, और तीसरा हमारे पास क्या था, सिस्टोडा था। ये क्या थे, तीन Classes थे, क्या थे, तीन Classes थे। अब इनके बाद क्या देखा गया बेटा, अभी यहां पे देखा गया कि हमारे जो ट्यूबुलेरिया था इनके जो ऑर्डर थे एक, दो, तीन, चार और पांच, पांच ऑर्डर में इनको डिवाइड कर दिया गया, ठीक है। उसके बाद जो ट्रेमेटोडा था इसके तीन ऑर्डर बने, किसके, तीन ऑर्डर बन गए। उसके बाद क्या बना बेटा, उसके बाद यहां पे जो हमारे पास सिस्टो, आ, सिस्टोडा था उसके सब दो सब क्लास यानी फर्स्ट सब क्लास और सेकेंड सब क्लास बने, और इसके दो ऑर्डर बने, और इसके कितने बने, इसके भी दो ऑर्डर बने, ठीक है, क्या बने, इसके भी दो ऑर्डर और इसके भी दो ऑर्डर। ये अब ये सब ऑर्डर है, आपको सब ऑर्डर यदि पढ़ना पड़ेगा, यदि पढ़ने का मन होगा तो पढ़िएगा, लेकिन बता दे बेटा आपको ये परीक्षा में नहीं लिखना है, मैं पहले बता रहा हूं। देखो मैं पढ़ा तो दूंगा, मैं वीडियो दो घंटे की होगी, दो घंटे क्लास चलेगा, ढाई घंटे क्लास चलेगा, मैं पूरा करा दूंगा, सब ऑर्डर तक करा दूंगा, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन आप परीक्षा के अंदर जब जाएंगे बेटा तो ये जो सब ऑर्डर वाली कहानी है, यानी सब ऑर्डर के बारे में आप डिस्कस मत करिएगा, क्योंकि बहुत ही लंबा हो जाएगा, आपको दो घंटा लग जाएगा केवल इसका CLASSIFICATION करने में, ठीक है। याद रहेगा तो दो घंटा लग जाएगा, याद नहीं रहेगा तो बात ही छोड़ दो, ठीक। उसके बाद यहाँ पे ये भी सब ऑर्डर है, इसको भी नहीं करना है, ठीक है। ये सब ऑर्डर इसके बारे में डिस्कस नहीं करना है। केवल परीक्षा में आप फाइलम के बारे में डिस्कस करेंगे, केवल परीक्षा में आप जो क्लास है उनके बारे में डिस्कस करेंगे, और केवल परीक्षा में जो सब क्लास होगा उसके बारे में डिस्कस कर लेंगे, और केवल परीक्षा के अंदर जितने भी ऑर्डर होंगे केवल ऑर्डर के बारे में ही डिस्कस कीजिएगा, और बाकी सब ऑर्डर के बारे में, ठीक है, कोई भी डिस्कस नहीं करेगा, नहीं तो इतना लंबा हो जाएगा कि आप ठीक तरीके से उनको पूरा नहीं कर पाओगे, ठीक है। ये चीज आप ध्यान दीजिएगा।
चलते हैं बेटा, शुरू करते हैं। क्या करते हैं, Classes शुरू कर रहे हैं। अब देखो, अब ये क्लियर हो गया ना, स्क्रीनशॉट कर लो। मैं एक छोटा सा काम करके आ रहा हूं, जस्ट थोड़ा सा इन्वर्टर का घंटी चेंज कर दें, ठीक। प्लीज इसको स्क्रीनशॉट कर लो, मैं जस्ट आया अभी, बस बीस सेकेंड, ठीक है। चलते हैं बेटा। अब देखो ये आपने स्क्रीनशॉट कर लिया, तो मैंने, मेरे कहने का मतलब कहां से था आप समझ गए होंगे अच्छे तरीके से कि हमें परि, मतलब परीक्षा के अंदर या हमें टाइम के अंदर क्या-क्या पढ़ना है और कैसे इनको देखना है, ये सारा डिस्कस कर लेंगे, कोई प्रॉब्लम आपको नहीं होगी, ठीक। आगे बढ़ते हैं। अब हम बात करेंगे ट्यूबुलेरिया के बारे में। क्या बात करेंगे बेटा? ट्यूबुलेरिया के बारे में सही तरीके से डिस्कस करेंगे, क्योंकि ये बहुत ही ब्रॉड टॉपिक है और अच्छे तरीके से देखना, पॉइंट टू पॉइंट देखना, आपको क्लियर हो जाएगा, ठीक है। और आपको मैं बता दूं, ये कहना नहीं चाहिए, बट आप स्टूडेंट हैं मेरे प्यारे वाले, आपको एक चीज मैं बोलूंगा कि बेटा क्लास करते समय आप एकदम ईयरफोन लगाते हो तो कोई दिक्कत नहीं, आप ईयरफोन लगा के बैठो, ऐसा नहीं क्लास ले रहे हैं। क्लास लेने का मतलब है ना, खासकर मैं अपनी बात कर रहा हूं, मेरे क्लास के अंदर मैं लाइन बाय लाइन यदि क्लियर कर रहा हूं तो आपका बस ये काम करना है कि आपको बैठना है, नोट्स लेके कॉपी लेके बैठना है, वीडियो सामने चलता रहेगा, कान में ईयरफोन लगा लो, जो भी चीजें हैं ना प्रॉपर पढ़ो एक बार बीएससी को और एमएससी Classes को पढ़ो, ताकि पढ़ने के बाद ना आपके अंदर मैं चाहता हूं कि जो Zoology का मेन कोर कंटेंट है या बॉटनी का मेन कोर कंटेंट है वो आप तक पहुंच पाए, आप उस स्टैंडर्ड पे तैयार हो कि बड़े यूनिवर्सिटी के अंदर यदि आपको खड़ा कर दिया जाए तो आप वहां पे उनको परफॉर्म दे पाओ कि नहीं भैया हम भी पढ़े हैं कहीं से, हम भी इनके बारे में जानते हैं। एनीवन ट्यूबुलेरिया के बारे में जो भी कभी भी आपसे कभी पूछे तो मेरे Classes के बाद हम इतनी गारंटी लेते हैं, श्योरिटी लेते हैं आपका कि आप अच्छे तरीके से उन्हें फिक्स कर सकते हैं, बता सकते हैं कि भैया ये चीजें तो क्लियर है, ठीक है।
अरे हरिओम बस करो बेटा, चलते हैं। अब देखो नंबर फर्स्ट ट्यूबुलेरिया के बारे में डिस्कस होगा। क्या होगा? ट्यूबुलेरिया के बारे में डिस्कस होगा कि आखिरकार ट्यूबुलेरिया कैसे होते हैं। कह रहा है कि द क्लास ट्यूबुलेरिया, क्या द क्लास और Turbellaria include a free living fresh water, ठीक है, क्या फ्रेश वाटर, ठीक है, यानी कहने का मतलब क्या होगा, हमारे पास ये प्लेनेरियंस, यानी जितने के जितने, यानी जितने हमारे ऐसे PLATYHELMINTHES, क्या ऐसे PLATYHELMINTHES जो फ्रेश वाटर के अंदर पाए जाते हो, क्या ऐसे PLATYHELMINTHES कि जो हमारे फ्रेश, फ्रेश वाटर में पाए जाते हो और फ्रेश वाटर में पाए, पाए जाने के साथ साथ वो कैसे हो बेटा, फ्री लिविंग हो। फ्री लिविंग का मतलब होता है किसी दूसरे जीवों पे आश्रित न हो, अपने जीवन यापन के लिए खुद पे डिपेंड हो। क्या हो? खुद पे डिपेंड पाए जाते हो। जैसे हम बात करेंगे डुगेसिया की, किसकी बात करेंगे? डुगेसिया। डुगेसिया इसका बेस्ट एग्जांपल है। आपको एक काम करना है, होमवर्क कर लेना है। यहां से आप, अ, सी डब्ल्यू तो नहीं बोल सकते, ये एच डब्ल्यू यहां से करके ले जाना। क्या करेंगे एच डब्ल्यू में? एच डब्ल्यू में जाएंगे तो आप गूगल करेंगे बाद में कि भैया ये, अ, जो हमारे पास क्या दिख रहा है, जो हमारे पास, अ, डुगे, क्या डुगेसिया है, आखिरकार डुगेसिया क्या है, ये कैसा दिखता है और क्या है, मैं तो देख चुका हूं, बट आप डुगेसिया को देख लीजिएगा एक बार, ठीक है। उसके बाद पहला पॉइंट क्या नोट करेंगे कि भैया ये फ्री लिविंग होता है, सारा का सारा जो हमारा फ्रेश वाटर जहां भी पाया जाएगा वहां पे आपको ये देखने के लिए मिलेगा, ठीक है। सिमेट्री अभी कहां बताएं बेटा, अभी आगे बताएंगे, ठीक है। आगे देखो दूसरा क्या है, पार्ट टू। पार्ट टू में क्या कह रहा है, कह रहा है कि सम, यानी कुछ हमारे ऐसे भी एनिमल्स होंगे जो मेराइंस होंगे। क्या होंगे? मेराइंस होंगे। लेकिन ससुरा जो मेराइंस होगा ना वो कैसा होगा, वो पैरासाइट के रूप में होगा। क्या होगा? पैरासाइट्स। यानी कुछ हमारे कैसे होते हैं, मेराइन होते हैं, और कुछ हमारे क्या होते हैं, पैरासाइट्स होते हैं, यानी परजीवी के रूप में पाए जाते हैं। क्या होते हैं? परजीवी के रूप में पाए जाते हैं। यानी ट्यूबुलेरिया के अंदर तीन फीचर्स दिखाई देंगे जीवन के। एक दिखाई देगा फ्री लिविंग का जो फ्रेश वाटर में पाया जाएगा, दूसरा होगा क्या, मैराइनल होगा, क्या होगा, समुद्र में पाया जाएगा, और कुछ हमारे क्या होंगे जो हमारे परजीवी होंगे। क्या होंगे? परजीवी होंगे। और भैया जो परजीवी होते हैं ना, उनके बॉडी के ऊपर ब्यूटीफुल कलर यानी काफी खूबसूरत रंग पाए जाते हैं। क्या होते हैं? काफी खूबसूरत रंग पाया जाता है। और ये रंग जो होता है बेटा, ये उसके विषाक्तता के लिए यानी उसके जहर को कहीं ना कहीं बताने का काम करता है कि भैया यदि ट्यूबेलेरिया का एनिमल है उसके बॉडी के ऊपर छोटे-छोटे चकत्ते पाए जाते हो, छोटे-छोटे स्पॉट पाए जाते हो, धब्बे पाए जाते हो, जो कलरफुल धब्बे हो, जैसे अभी आप देखो जैसे ये एनिमल है, सपोज मैंने मान लिया कि ये हमारा ये एनिमल है, ठीक है, क्या है ये हमारा एनिमल है, ये एनिमल के ऊपर, ठीक है, क्या ये एनिमल के ऊपर यहाँ पे क्या है, छोटे छोटे चकत्ते पाए जाते हो, जो कैसे हो, कलर चकत्ते हो, क्या हो, कलर पॉइंटेड हो। अब इनको ऐसा बोला जाएगा कि ये लोग, ये जो कलर पॉइंट होता है, ये इसके जो पॉइजन कंडीशंस होते हैं ना, ये उनको कहीं ना कहीं क्या करता है बेटा, करेक्ट करता है। क्या करता है, उनको ये करेक्ट करता है, यानी टॉक्सिसिटी, क्या बोलते हैं, टॉक्सिसिटी के बारे में बात करता है कि उनके जो जहरीलेपन होते हैं उनको ये इंडिकेट करता है। तो इनके बारे में भी कभी आपको बताया जाए तो आपको ध्यान देना पड़ेगा। जैसे जो डुक्सिया है उसके बारे में भी बातचीत किया जाएगा। आखिर भैया जो डुक्सिया है या टुबुलेरिया का जो एनिमल है वो कहाँ पाए जाएंगे? तो भैया जो टुबुलेरिया का जो एनिमल है ना वो हमको मिल जाएंगे कहाँ पे, जो हमारे आ, क्या होंगे, और इनके जो बॉडी मतलब इनके शरीर के किनारे जो होता है बेटा, मतलब ये हमारे फ्रेश वाटर में तो मिलेंगे, फ्री लिविंग पाए जाएंगे, लेकिन यदि इनके चकत्ते को देखो और इनके बॉडी के इन आउटर लेयर को देखो, जो बॉडी के आउटर लेयर है यहाँ पे आप देखोगे तो यहाँ पे आपको काफी ज्यादा घुमावदार संरचना मिलेगा। जैसे ये मिला है, कैसे मिला है, काफी उतार चढ़ाव वाले संरचना आपको देखने के लिए मिल सकते हैं, और इसी उतार चढ़ाव की वजह से ये लगातार फ्री स्विमिंग करते हैं, पानी में तैरते रहते हैं, यानी वाइब्रेशन, मस्कुलर वाइब्रेशन होता है। कैसा बेटा, मस्कुलर वाइब्रेशन इनमें देखने के लिए मिलता है। पिछले वाले क्लास में मैंने बताया था कि ये लोकोमोशन कैसे करता है। इनके अंदर क्या होता है, एपिडर्मल मस्कुलर टिश्यूज होते हैं, जिसके द्वारा ये लोकोमोशन करता हुआ नजर आएगा। खासकर हम बात करें डुगेसिया के बारे में, ठीक है, ये चीज आपको क्लियर होना चाहिए। अब ये चीज होता है बेटा कि कुछ हमारे इनके वेंट्रल सरफेस के अंदर क्या होते हैं, इनके कुछ ऐसे ऑर्गेनिज्म होते हैं जिनके वेंट्रल सरफेस मतलब निचली सतह, जैसे ये है ना, जैसे हम ये हैं तो ये हमारी क्या है, ऊपरी सतह है, और ये क्या है, ये निचली सतह है ना, ये हमारा डार्सल एरिया है, ये वेंट्रल एरिया है। तो जो वेंट्रल एरिया होता है नीचे के सतह क्या होता है, नीचे थोड़ा सा क्या पाया जाएगा बेटा, नीचे हमारा पाया जाएगा सिलिया। क्या होगा, नीचे पाया जाएगा हमारा सिलिया, ठीक है, क्या पाया जाएगा, नीचे की तरफ वेंट्रल एरिया में थोड़ा सा हमें सिलिया देखने के लिए मिलेगा, जो लगातार आगे क्या करता है, इसको पुश करता रहता है ताकि मस्कुलर जो लोकोमोशन हो रहा है उसमें थोड़ा हेल्प मिल सके और अच्छे तरीके से ये क्या कर सके, लोकोमोशन कर सके। ये चीज आपको ध्यान देना पड़ेगा, ठीक है। आगे, ठीक, आगे बात कर ले बेटा, कह रहे यूजली ये नॉन पैरासाइटिक होते हैं। कैसे, यूजली मतलब ज्यादातर मात्रा में ऐसा देखा जाता है कि जो टुबुलेरिया के ऑर्गेनिज्म होते हैं कैसे होते हैं, नॉन पैरासाइट यानी परजीवी के रूप में काम नहीं करते, कुछ को छोड़ दिया जाए तो अपवाद स्वरूप, ठीक। दूसरा हमारे पास ये कैसे होते हैं, फ्री लिविंग होते हैं। कैसे होते हैं, फ्री लिविंग होते हैं, ठीक है।
और जो फ्री लिविंग लोग होते हैं, क्या होते हैं, जो फ्री लिविंग होते हैं, उनके ऑर्गेनिज्म को हम लोग क्या बोलते हैं, प्लेनेरियन बोलते हैं। क्या बोलते हैं, प्लेनेरियन बोलते हैं। तो आपको ये चीज याद होना चाहिए बेटा, यहाँ से नोट कर लेना क्वेश्चंस के अंदर। कभी भी आपसे पूछा जाए कि भैया बताओ प्लेनेरियंस किसे कहते हैं, तो आप बताना कि ऐसे PLATYHELMINTHES या ऐसे PLATYHELMINTHES का ट्रिमेटोडा में पाया जाने वाला एनिमल जो नॉन पैरासाइटिक कंडीशन को दिखाता हो और फ्री लिविंग करता हो, और फ्री मतलब वो हमारे मैराइनल वाटर में हो सकता है, वो फ्रेश वाटर में आपको देखने के लिए मिल जाएगा, तो हम उनको क्या बोलेंगे, उन्हें हम लोग प्लेनेरियन बोलते हैं। जैसे प्रोटोजोआ होता है ना, प्रोटोजोआ के अंदर पाए जाने वाले जो एनिमल्स होते हैं उसको क्या बोलते हैं, प्रोटोजोवन बोलते हैं, यानी एक सिंगल की बात कर रहा है। वैसे ही ट्यूबुलेरिया के अंदर पाए जाने वाले जो हमारे ऑर्गेनिज्म होंगे, जो एनिमल होगा, उसे हम लोग क्या बोलेंगे, प्लेनेरियंस बोलेंगे। तो ये बात तो क्लियर हो जाएगा। हमने बताया ना प्रोटोजोआ के जो अंदर पाए जाते हैं जितने भी ऑर्गेनिज्म को क्या बोलते हैं, प्रोटोजोवन बोलते हैं। वैसे ही यहाँ पे, ठीक है, यहाँ पे हम क्या बोलेंगे, यहाँ पे ट्रिमेटोडा के अंदर पाए जाने वाले जो एनिमल्स होंगे, सॉरी ट्यूबुलेरिया के अंदर जो पाए जाने वाले एनिमल्स होंगे उसे हम लोग क्या बोलेंगे, प्लेनेरियंस बोलेंगे। ठीक, ऑल राइट बेटा, क्लियर हो जाएगा सभी को, कोई दिक्कत नहीं होने वाली। ठीक है, आगे अब यहाँ पे बात करते हैं बेटा, ये कैसे होते हैं, ये हमारे टोरेस्ट्रल भी होते हैं, क्या होते हैं, टोरेस्ट्रल भी होते हैं, मैराइन भी होते हैं और फ्रेश वाटर भी होते हैं, यानी ये जल में भी पाए जाएँगे, ये मीठे जल में भी पाए जाएँगे, ये खारे जल में भी पाए जाएँगे, और ये हमें जो भूमि होता है वहाँ पे भी स्थल होता है, स्थल पे भी आपको दिखाई देंगे। ठीक है, चलो आ जाओ। अब बोल रहा है कि इनकी बॉडी कैसी होगी, भैया इनकी जो बॉडी होती है वो अनसेगमेंटेड होती है, यानी इनकी बॉडी एक प्लेन स्ट्रक्चर्स में दिखेगी, इनके बॉडी पे कोई भी ऐसा छोटे छोटे बंटवारा नहीं होता है। क्या ऐसा छोटे छोटे बंटवारा आपको देखने के लिए नहीं मिलता है, ये बात आप अच्छे तरीके से याद रखिएगा। ठीक है, कि इनके बॉडी कैसे होती है, अनसेगमेंटेड होती है, लेकिन आप जैसे जैसे Classes के अंदर बढ़ेंगे वैसे वैसे सेगमेंटेशन आपको देखने के लिए मिलेगा। ठीक है, लेकिन ट्यूबुलेरिया के अंदर कोई भी सेगमेंटेड नहीं मिलता, ये फ्लैटनेट होते हैं, मतलब ये चपटे आकार के फैले होते हैं और ये कवर्ड होते हैं किसके, यहाँ पे सिलेटेड सेलुलर या हमारे पास अच्छा सिंटिकल एपिडर्मिस से। ठीक है, ये कैसे होते हैं बेटा, सिलेटेड सेलुलर लेयर से क्या होते हैं, कवर होते हैं, यानी इनके बॉडी के ऊपर हल्का हल्का सिलिया जैसा लेयर आपको देखने के लिए मिलेगा जो पूरे बॉडी को कहीं ना कहीं क्या करता है, कवर करके रखता है, यानी कुछ छोटे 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 हेयर जैसे स्ट्रक्चर्स आपको देखने के लिए। ये तो चमक रहा है मेरे, क्या मिलेगा? ये छोटे छोटे हेयर लाइक स्ट्रक्चर्स इनमें देखने के लिए लगातार आपको ये मिलता रहेगा। और दूसरी बात कि इनके लगातार तो इनके बॉडी के ऊपर हेयर भी पाए जा रहे हैं, या हम बोलते हैं सिंकेटाइल, क्या बोलते हैं? सिंकेटाइल एपिडर्मिस से ये इनकी पूरी पूरी बॉडी जो होती है वो कवर्ड होती है, ठीक है। तो इनके बॉडी के ऊपर क्या पाया जाएगा बेटा? इनके बॉडी के ऊपर आप देखोगे तो एक यहाँ पे सिंकेटाइल एपिडर्मिस पाया जाएगा। ये क्वेश्चन हमने देखा था सीएसआर नेट में आया था। क्या आया था बेटा? नोट करके लिखना, सीएसआर नेट के क्वेश्चन में आया था सिंकेटाइल एपिडर्मिस से किस टाइप के एनिमल कवर्ड होते हैं, तो आप बताएंगे कि टोबेलेरिया या प्लेटानमेंथी जो भी ऑप्शन में रहे कि उसके एनिमल इससे कवर होते हैं, ठीक है बेटा, क्लियर हो जाएगा। और इनके बॉडी पे हेयर लाइक स्ट्रक्चर, छोटे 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 हेयर लाइक स्ट्रक्चर्स आपको देखने के लिए मिलेंगे। जब ये कैसे हेयर लाइक होते हैं? माइक्रोस्कोपिक हेयर होते हैं। कैसे होते हैं? माइक्रोस्कोपिक हेयर होते हैं, यानी काफी छोटे आपको ये आप मतलब ये स्ट्रक्चर्स आपको देखने के लिए मिल जाएगा। ओके बेटा साक्षी, राधे राधे बेटा, ठीक है, काफी छोटे हेयर आपको देखने के लिए मिल जाएंगे। अगला क्या बोल रहा है बेटा? अगला बोल रहा है कि इनके अंदर क्या होता है, यहाँ पे म्यूकस का सिक्रेशन करते हैं। कौन से? ये जो हमारे पास सिंकेटाइल एपिडर्मिस होता है, ये कंटिन्यूटिंग और म्यूकस सिक्रेसिंग सेल्स एंड यहाँ पे रॉड शेप्ड बॉडी कॉल्ड। अच्छा, कि इनके बॉडी के अंदर क्या होता है? म्यूकस का भी सिक्रेशन होता है। म्यूकस का सिक्रेशन का मतलब होता है बेटा क्या? म्यूकस का सिक्रेशन का मतलब होता है कि लगातार इनके बॉडी से चिपचिपा कोई पदार्थ भी निकलता रहता है, और इस चिपचिपा पदार्थ को निकालने के लिए इनके बॉडी में एक रॉड लाइक स्ट्रक्चर्स होता है। क्या होता है? रॉड लाइक स्ट्रक्चर्स होता है, जिसे हम लोग क्या बोलते हैं? रेबडाइट। क्या बोलते हैं? रेबडाइट के बारे में बात करेगा। रेबडाइट के बारे में, रेबडाइट्स होते हैं जिनके द्वारा इनके बॉडी में म्यूकस का सिक्रेशन आपको देखने के लिए मिल जाएगा, ठीक है। तो भैया ये भी आपसे कभी पूछेगा तो आप अच्छे तरीके से याद रखिएगा कि भैया ये क्या करता है। तो भैया रॉड लाइक शेप्स होते हैं। क्या होते हैं इनके बॉडी में? रॉड लाइक शेप्ड बॉडीज होते हैं, जो कहीं ना कहीं सिक्रेशन सेल के जैसे भूमिका निभाते हैं, म्यूकस का सिक्रेशन भी करते हैं। इनके बॉडी में म्यूकस का सिक्रेशन में चिपचिपा पदार्थ भी ये ससुरा निकालेगा बाहर, ठीक है। आगे देखो, आगे नंबर सिक्स कह रहा है कि इनका जो माउथ होता है बेटा वेंट्रल होता है, ठीक है। वेंट्रल मतलब निचले, मतलब इनका माउथ जो होगा बेटा डार्सल एरिया पे नहीं होगा, यानी ऊपरी सतह पे नहीं होगा, निचले सतह पे होगा, जैसे हम लोगों का है, ठीक है। जैसे हम लोगों का ऐसा है ना, हम लोग ये क्या है हमारा वेंट्रल सरफेस है, तो वेंट्रल सरफेस पे माउथ है, ये पीछे की तरफ माउथ नहीं है, आगे की तरफ माउथ नहीं पाया जा रहा है, ठीक है। इधर होता है तो हम कहते हैं डार्सल एरिया पे, इधर तो कैसा है ये वेंट्रल एरिया पे, ठीक है। हम बात समझ रहे हो मेरी बात, मेरी बात समझ रहे हो ना, ठीक है। ये हमारी बात ये आगे की ओर है, ठीक। इनका माउथ कैसा होता है बेटा? माउथ इनका वेंट्रल होता है और द कह रहा है द एस्टेंटाइन एज अच्छा प्रोसेस बाय मस्कुलर फेरिंग, यानी इनके बॉडी के अंदर जो एस्टेंटाइन होती है, यानी इनके बॉडी के अंदर जो एस्टेंटाइन का मतलब सुनो ना, जो आंत होती है, आंत से पहले हमारे पास एक ग्रसनी पाई जाती है, यानी इनके अंदर ग्रसनी का निर्माण यानी फेरिंग्स का निर्माण हो गया होता है, वो भी किससे? एस्टेंटाइन से पहले, ठीक है। चलो भैया हमने मान लिया मस्कुलर हमारे पास फेरिंग्स बन जाएगा, ठीक है, एस्टेंटाइन से पहले ही देखने को मिल जाएगा। अगला नंबर यहाँ पे क्या कह रहा है कि नंबर सात कह रहा है कि पाँच सकर्स यानी फाइव, नंबर, नंबर फाइव करो, यहाँ पे सकर्स एब्सेंट होते हैं। क्या होते हैं? सकर्स एब्सेंट होते हैं, यानी कोई भी सकर यानी चूसने वाला, क्या कोई भी सकर यहाँ पे नहीं देखने को मिलेगा। क्यों नहीं मिलेगा बेटा? क्योंकि कैसा है ये फ्री लिविंग करता है, यानी पैरासाइट, नो पैरासाइट, क्या है ये नॉन पैरासाइट्स है। क्या है ये? नॉन पैरासाइट्स है। अब नॉन पैरासाइट होने की वजह से ये किसी भी दूसरे मटेरियल यानी दूसरे पदार्थ से कोई यानी दूसरे जीवों से कोई भी मटेरियल अवशोषित नहीं करता है, इसलिए कैसा है नॉन पैरासाइट्स। और नॉन जितने भी नॉन पैरासाइट एनिमल्स होते हैं उनके अंदर किसी भी टाइप का सकर्स नहीं पाया जाता, इनको चूसक बोलते हैं। क्या बोलते हैं? चूसक। क्या बोलते हैं? चूसक इनको बोला जाता है कि किसी भी टाइप का कोई चूसक नहीं पाया जाएगा। जैसे आपने जोक देखा होगा, लीच देखा होगा, लीच ऐसे चिपक जाता है तो यहाँ से न्यूट्रिशन लेता है, ठीक। वैसे हम तो भैया हमारे पास तो इतना काम करते करते हमारे अंदर खुद ही न्यूट्रिशन नहीं बचता है, थक जाते हैं हम लोग, ठीक है। बट देखो पतले सतले ऐसे दिख रहे हैं टिड्डे की तरह, बट कोई नहीं। <laughs> आगे बेटा, तो इनके अंदर क्या होगा, इनके अंदर यहाँ पे हमारे पास क्या होगा कि सकर्स एब्सेंट होंगे, ठीक। आगे कह रहा है कि अरे यहाँ पे कह रहा है कि tango, chemo and photo receptor common in free living, यानी हमारे पास क्या होंगे, ये जो फ्री लिविंग ऑर्गेनिज्म होंगे, क्या होंगे, जो फ्री लिविंग हमारा ऑर्गेनिज्म होगा उसके अंदर क्या होगा, उसके अंदर टैंगो और कीमो और फाइटो रिसेप्टर जो होंगे वो आमतौर पे आपको देखने के लिए मिल जाएँगे। यानी केमिकल के प्रति सेंसिटिव सेंसर ऑर्गन इनके बॉडी में होगा, फोटो के प्रति होगा और लोकोमोशन के प्रति इनके बॉडी के अंदर सेंसर सिस्टम्स पाए जाते हैं, सेंस पाए जाते हैं, ठीक है। ये चीज आपको ध्यान देना पड़ेगा। उसके बाद आगे कह रहा है कि मोस्टली जो हमारे एनिमल्स होते हैं बेटा वो हर्माफ्रोडाइट को होते हैं। हर्माफ्रोडाइट का मतलब क्या होता है, ये उभयलिंगी होते हैं, यानी मेल और फीमेल जो होता है बेटा एक ही बॉडी के अंदर पाया जाएगा, यानी कुछ पॉइंट के अंदर मेल पाया जाएगा और उसी बॉडी में कुछ दूसरे पॉइंट पे हमारा फीमेल वर्जन आपको दिखेगा, ठीक। तो यानी ये उभयलिंगी भी आप कह सकते हो बाइसेक्सुअल होते हैं। कैसे होते हैं? बाइसेक्सुअल होते हैं, यानी मेल फीमेल दोनों एक ही पे आपको देखने के लिए मिल जाएगा, ठीक है। आगे बात कर लो, अगला कह रहा है कि जो रिप्रोडक्शन इनके बॉडी के अंदर होगा कैसा होगा भैया, जो इनके अंदर जो रिप्रोडक्शन होता है वो एसेक्सुअल भी होता है, सेक्सुअल भी होता है और रीजनरेशन भी होता है। कैसा होता है? रीजनरेशन भी होता है। प्लेनेरियंस जाने जाते हैं मैक्सिमम रीजनरेशन के लिए। आपसे कभी पूछेगा कोई कि सबसे ज्यादा कैसा, कहाँ पे रिस्पायर, सॉरी रीजनरेशन दिख रहा है, पुनरुद्भवन इसको हिंदी में बोलते हैं, पुनरुद्भवन या पुनर्जनन, क्या बोलते हैं? पुनर्जनन। तो पुनर्जनन या पुनरुद्भवन की जो क्रिया होती है वो प्लेनेरियंस के अंदर काफी ज्यादा देखने के लिए आपको मिल जाएगा, ठीक है। और आपको बता दें एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन और सेक्सुअल रिप्रोडक्शन और यहाँ पे रीजनरेशन तीनों कंडीशन यहाँ पे देखने के लिए मिल जाते हैं। अगला कह रहा है कि हमारे पास जो हमारे डेवलपमेंट इज यूजुअली डायरेक्ट, यानी हमारे पास जो डेवलपमेंट होता है वो यूजुअली डायरेक्ट होता है, किसी भी, किसी भी टाइप का कोई भी लार्वा ट्यूबुलेरिया के अंदर देखने के लिए नहीं मिलता है ज्यादातर। कभी अपवाद स्वरूप जो हमारे पैरासिटिक कंडीशंस में होते हैं कुछ ऑर्गेनिज्म के अंदर तो बनते हैं, लेकिन जो मोस्टली जो हमारे ट्यूबुलेरिया ऑर्गेनिज्म होते हैं उनके अंदर और डायरेक्ट हमारा डेवलपमेंट होता है, उनमें कोई लार्वा स्टेज देखने के लिए नहीं मिलता है, ठीक है बेटा। और अगला बारह नंबर है, कह रहा है कि कैसे होते हैं इनकी जो लाइफ साइकिल्स होती है काफी सिंपल होती है। जब लार्वा स्टेज होता है तब जाके लाइफ साइकिल थोड़ा सा बढ़ता है। सर स्लाइड ऊपर करिए, थोड़ा पूरा नहीं दिख रहा है। ये लिख लो बेटा, ये मैं बोल रहा हूं ना, यहां, यहां तक दिख रहा होगा ना, नंबर बारह नहीं दिख रहा है, नंबर बारह लिख लो लाइफ साइकिल सिंपल। नंबर बारह में लिख लो लाइफ साइकिल सिंपल। क्या करोगे इसको, इसको बोलोगे लाइफ साइकिल्स, दिख गया, दिखा, यहां पे आप कर लो लाइफ साइकिल्स सिंपल, ठीक है। कैसे होती है बेटा इनकी लाइफ साइकिल? सिंपल होती है, ठीक। आगे चलें, ठीक, ये स्क्रीनशॉट कर लो बेटा, फिर आगे बढ़े हम लोग। अब हम लोग इनके ऑर्डर के बारे में पढ़ेंगे बेटा। ये क्लास आठ बजे से चलती है संदीप, ये क्लास आठ बजे तक चलती है। कब तक चलेगी बेटा नहीं पता, चलने तो दो तीन घंटे ना, क्या दिक्कत है, खत्म कर लो पूरा अच्छे से।
कोई प्रॉब्लम है किसी को? कहीं जाना है? दस बजे जाना होगा ना, तब से पूरा कर लो, सही से पूरा कर लो। टुबेलेरिया के बारे में है, बहुत सारे लोग हैं, सबको पूरा कर लेते हैं। अगला देखो बेटा, अब कह रहा है कि जो क्लास टुबेलेरिया है, क्या है? जो क्लास टर्बुलेरिया है, टर्बुलेरिया को हम लोग क्या कर रहे हैं, टू ऑर्डर के अंदर इनको डिवाइड कर ले रहे हैं। क्या कर रहे हैं? टू ऑर्डर के अंदर इनको डिवाइड कर रहे हैं। और पहले ऑर्डर में हम क्या देखेंगे, पहले ऑर्डर में हमारे पास है यहाँ पे, जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, इसको बोलते हैं, क्या बोलते हैं, एकोएला। क्या बोलते हैं, एकोएला। एकोएला, एकोएला ऑर्डर हमारे पास है। और एकोएला ऑर्डर में क्या बोल रहा है, कह रहे हैं कि सिंपल तरीके से देखना, ये इंग्लिश में है, आप इसको नोट करना होगा तो नोट कर लीजिएगा, वैसे मैं बता दे रहा हूं, ठीक है। ये जो हमारे पास तो, आ, हमारे पास एकोएला है, एकोएला में ऐसा देखा जाता है कि कैसे होते हैं, मेराइनल होते हैं। क्या होते हैं, मेराइनल होते हैं। और ये यूजली मेराइनल होते हैं। क्या होते हैं, यूजली ये मेराइनल होते हैं, लेकिन इनकी जो शेप एंड साइज होती है वो काफी छोटी सी होती है। और ये इनकी जो साइज खासकर की बात करें टू एम एम, क्या मिली माइक्रोन, जो टू एम एम होता है, टू एम एम से भी छोटा इनकी साइज देखने के लिए मिलता है। क्या मिलता है, टू एम एम से छोटा इनकी साइज देखने के लिए मिलेगा, यानी काफी छोटे ऑर्गेनिज्म होते हैं। दूसरा हमारा इनका माउथ कैसा होगा, वेंट्रल माउथ होता है। क्या होता है, वेंट्रल माउथ होता है। और किसी भी टाइप का कोई भी मस्कुलर फेरिंग्स आपको यहाँ पे नहीं मिलेगा। टुबेलेरिया के अंदर मिलता है, लेकिन हमारे पास जो टुबेलेरिया का ऑर्डर है एकोएला, एकोएला के अंदर ये चीजें आपको देखने के लिए नहीं मिलती, यानी नो मस्कुलर फेरिंग्स, ठीक है, विदाउट एस्टेंटाइन। क्या है, विदाउट एस्टेंटाइन, यानी कोई आंत भी इनमें देखने के लिए नहीं मिलता। यानी ये कैसे होते हैं, ये प्रिमेटिव, क्या बोलेंगे इनको, इस ऑर्डर के अंदर पाए जाने वाले जो ऑर्गेनिज्म होते हैं वो प्रिमेटिव PLATYHELMINTHES होते हैं। कैसे होते हैं, प्रिमेटिव PLATYHELMINTHES होते हैं, ठीक है। जो भी बने हुए PLATYHELMINTHES है, जब डेवलप हो जाएंगे तब ये कंडीशंस आपको देखने के लिए मिलेगा। आगे बढ़ते हैं बेटा, यहाँ पे जो फ्लेम सेल्स होते हैं, क्या होते हैं, फ्लेम सेल्स, और जो गोनाड होते हैं, जो गोनोडक्ट होते हैं, और जो यॉक ग्लैंड्स होते हैं, ठीक है, क्या होते हैं, यॉक ग्लैंड्स होते हैं, ये कहीं ना कहीं आपको देखने के लिए मिल जाएंगे, ठीक है, यानी ये सारे चीजें इनमें देखने के लिए मिलेंगे, ठीक। अब होता है अगला, ये कैसे होते हैं बेटा, ये फ्री लिविंग करते हैं, मुक्त प्लावी होते हैं। फ्लेम सेल क्या है, ये करता है बेटा उत्सर्जन का काम करेगा। गोनाड जो होता है और गोनो जो दो, दोनों होते हैं, ये रिप्रोडक्शन में काम करते हैं। यॉक ग्लैंड का मतलब होता है ये हमारे बॉडी के अंदर जो अंडे की जर्दी होती है उसको बनाने में काम करते हैं, ठीक है।
अगला बोल क्या रहा है, अगला बोल रहा है मोस्टली कैसा होता है, फ्री लिविंग होते हैं, यानी पानी में ऐसे आपको तैरते हुए आपको मिल जाएँगे। कह रहा है फाउंड कहाँ पे खोजेंगे, यहाँ पे अंडर स्टोन्स, क्या बोलेंगे, अंडर स्टोन, यानी हमारे जो पत्थर होते हैं, जो एल्गी होते हैं, ठीक, अंडर स्टोन एल्गी एंड या नो बॉटम माउंट, यानी हमारे पास क्या होंगे कि जो एल्गी होते हैं, जो हमारे पास चट्टाने होती हैं, चट्टानों के निचले हिस्से में आपको देखने के लिए मिल जाएँगे, या निचली मिट्टी में आपको देखने के लिए मिल जाएँगे। यानी कहाँ पे तैरेंगे, यानी ये चट्टानों में, चट्टानों के पास या चट्टानों के नीचे, ये शैवालों के नीचे, यानी जो हमारे एल्गी होते हैं उनके नीचे आपको मिट्टी के साथ ये तैरते हुए मिल जाएँगे, ठीक है। आगे बात कर लें, अगला कह रहा है कि इनके बॉडी के अंदर की बात करें तो इनमें कुछ हमारे जो समुद्री आर्चीन होते हैं, क्या होते हैं, कुछ जो हमारे समुद्री आर्चीन होते हैं या समुद्री हमारे खीरा होता है, समुद्री आर्चीन या समुद्री जो खीरा होता है उसके एस्टेंटाइन के अंदर, क्या उसके एस्टेंटाइन के अंदर ये पाए जाते हैं, ठीक है। ये चीज आपको ध्यान रखना चाहिए, ठीक है। ये करते क्या बेटा, उसके साथ, उसके साथ सहजीविता के साथ काम करते हैं। चलो भैया उसके साथ हम नहीं बात करते, पहले ये कुकुम्बर की बात कर रहा है, कह रहा है कि ये कैसे होते हैं, कहते हैं, आ, कह रहा है डेल इन एस्टेंटाइन of the sea urchin and sea cucumbers, यानी कहां पाए जाएँगे आपसे कभी पूछेगा, क्या पूछेगा, पूछ सकता है कि कुकुम्बर के अंदर या कुकुम्बर के एस्टेंटाइन के अंदर, या जो सी आर्चिन होता है, समुद्री जो हमारा आर्चिन है उसके एस्टेंटाइन में कौन पाए जाते हैं, तो एकोएला के ऑर्गेनिज्म पाए जाते हैं। क्या होता है, ऑर्डर एकोएला के ऑर्गेनिज्म पाए जाएँगे, ठीक है। अभी कहते हैं क्या, कहते हैं some coloured and brown and symbiotic algae, यानी हमारे पास जो ब्राउन कलर के एल्गी होते हैं, क्या होते हैं, ब्राउन कलर के जो एल्गी होते हैं या कुछ जो रंगीन एल्गी होते हैं, यानी भूरा शैवाल और कुछ जो अलग रंगीन शैवाल हैं उनके साथ मिलके यह यह सिम्बियोटिक कंडीशन रिप्रेजेंट करता है, यानी सहजीवता बनाता है, यानी दोनों साथ साथ जीने का वादे कस्में खाते हैं, ठीक है। कब, जब ये हमारे पास कोई ब्राउन शैवाल दिखेगा या कोई कलर एल्गी दिखेगा तब जाके, मतलब कलर्ड कलर्ड एल्गी या कोई ब्राउन एल्गी मिलेगा तब जाके ये क्या करेगा बेटा, उसके साथ सिम्बियोटिक कंडीशंस को रिप्रेजेंट करेगा। एग्जाम्पल में देखना है तो एग्जाम्पल में आप किसको देखोगे, यहाँ पे कानवे, क्या बोलते हैं, कान्वोलूटा। तो कान्वोलूटा को आप याद कर लो, बस एक ही याद करो, बाकी के बारे में मत याद रखना कि एक याद करोगे कम से कम तो आपको कुछ दिन तक याद रहेगा। बाकी हमारे पास जैसे क्या है, एम्फीएस्को, क्या एम्फीएस्को लॉप्स होगा, यहीं पे दिख रहा है एम्फीएक्सो लॉप्स। दूसरा हमारे पास होता है ए, क्या बोलते हैं इसको, एक्टोकोटाइल बोलते हैं, क्या बोलते हैं, एक्टोकोटाइल है, एक्टोकोटाइल आप देख पा रहे होंगे। उसके बाद हमारे पास क्या दिख रहा है यहाँ पे, अफ्रोटा, क्या बोलते हैं, अफ्रोटा, अफ्रोटा भी आपको दिखाई देगा। तो बस सबसे ज्यादा ये आप याद रखिएगा, इसको बोलते हैं कान्वेलुटा। तो कान्वेलुटा जो है बेटा वो एकोएला का सबसे बेस्ट एग्जांपल है। आप होमवर्क करना चाहते हो तो सबके पिक्चर जो होंगे एक बार आप गूगल करके सबके फिगर के बारे में इंट्रोड्यूस करना। मेरा थोड़ा मिस्टेक हो गया, हमको छोटा छोटा फिगर यहाँ पे लगा देना चाहिए था, बट थोड़ा ज्यादा हो जाता है बेटा, कितना लिखा जाए कितना टाइप किया जाएगा। ठीक है बेटा। अरे साफ साफ दिख रहा है बेटा, कौन कह रहा है? सर सिलेबस में है तो पढ़ सकते हैं। हाँ बेटा साक्षी, कोई बात नहीं, बीएससी यूपी B.Sc वाले भी पढ़ सकते हैं, सिलेबस में पाँचवें semesters में शायद होगा। ठीक है, यदि आपके सिलेबस में PLATYHELMINTHES है तो डेफिनेटली आप पढ़ सकते हो, कोई डाउट नहीं है। कल एमपी के बच्चे काफी फोन किए थे मेरे को, पूछ रहे थे सर जो आप पढ़ा रहे हैं वो हमारे सिलेबस में मिल रहा है, क्या हम लोग पढ़ सकते हैं? मैंने बोला हाँ बेटा आप अच्छे तरीके से पढ़ सकते हो, कोई डाउट नहीं है। ठीक है, बस सिलेबस में मैच करना चाहिए। ठीक, ये स्क्रीनशॉट कर लो बेटा, फिर आगे बढ़े, दूसरे ऑर्डर को देखा जाए, कवर करो इसको। हो गया। आगे ऑर्डर नंबर दो क्या है? ऑर्डर नंबर दो। अब ऑर्डर नंबर दो को देखा जाएगा, इसको क्या बोलते हैं? इसको बोलते हैं रैप्डो एकोएला। क्या बोलते हैं? रैप्डो कोएला। तो रैप्डो कोएला को देखा जाए, ठीक है, वो एकोएला था, ये रैप्डो कोएला है। तो रैप्डो कोएला को नाम ही गजब अजीब अजीब है ससुरा, याद ही नहीं होता हम लोगों को, बड़ा मुश्किल से याद कर पाते हैं ना। जान लो ऐसा ऐसा नाम मिलता है, मतलब आप ना इनको इनके साथ कभी कुछ पैसा वैसा ले लिए ना, ऐसे नाम कभी बोलो, अब बोलो रब, क्या बोलो उनको, बोलो रैप्डो कोला, क्या रैप्डो कोयला, रैप्डो कोयला के पास हमें जाना है। रैप्डो कोयला क्या है भैया? तो ये हमारा एक ऑर्डर है, ठीक है, क्या है? PLATYHELMINTHES का एक ऑर्डर है। तो भैया याद करना, क्या रैप्डो कोयला, ये स्मॉल होते हैं, काफी छोटे होते हैं, यूजली कितने बड़े, तीन तीन एम एम, तीन एम एम से नीचे होते हैं। वो कैसा था? वो दो एम एम से नीचे था, और ये कैसा तीन एम एम से नीचे होते हैं। ठीक है, चलो भैया आगे, इसमें सिंपल फेरिंग्स पाया जाएगा। देखो उसमें क्या था, उसमें फेरिंग्स पाया ही नहीं जाता था, लेकिन इनमें क्या है, इनमें फेरिंग्स आ गया, मतलब थोड़ा डेवलपमेंट हुआ है। ठीक है, और सेक लाइक स्टेंटाइन, उसमें स्टेंटाइन भी नहीं था, इसमें क्या है, थैलीनुमा संरचना आ गई है, थैलीनुमा आंत की संरचना यहाँ पे देखने के लिए मिलती है। ये चीज आपको डिस्कस करना पड़ेगा अच्छे तरीके से। ठीक है, आगे देखो, आगे कह रहा है यहाँ पे फोटोनेफ्रेडिया, क्या है, फोटोनेफ्रेडिया एक्सक्रीटरी सिस्टम। वहां पे क्या था, वहां पे फ्लेम सेल पाया जाता था, और यहाँ फ्लेम सेल कंबाइंड होकर क्या बनाएँगे, जो हमारे पास प्रोटोनेफ्रेडिया होता है, यानी उत्सर्जन आर्गन का जो प्रिमेटिव वर्जन होता है किडनी का, वो आपको देखने के लिए मिल जाएगा। क्या मिलेगा बेटा, प्रोटोनेफ्रेडिया। प्रोटोनेफ्रेडिया क्लास हम एमएससी में जब पढ़ाएँगे तब आप सही तरीके से फिर पढ़ लीजिएगा, जो भी प्रोटोनेफ्रेडिया क्लास का भी देंगे छोटा सा यूट्यूब पे तो आप उसको देख लीजिएगा, ठीक है। आगे बात करें, यहाँ पे कह रहा है वन आर टू गोनाड्स, यानी एक या दो गोनाड्स आपको देखने के लिए मिल सकता है, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। आगे कह रहा है कि यहाँ पे जो यॉल ग्लैंड्स होते हैं वो प्रेजेंट होते हैं कुछ में, और कुछ में क्या होते हैं, एब्सेंट होते हैं, ठीक है भैया, मतलब यहाँ पे भी दुविधा चल रही है। आगे क्या है, ये मेराइनल होते हैं, फ्रेश वाटर होते हैं और टेरेस्ट्रियल फॉर्म में भी होते हैं, यानी तीनों फॉर्म में ये देखे जाएँगे, समुद्र में पाए जाएँगे, मीठे जल में पाए जाएँगे और स्थल के रूप में यानी जो, जो जमीन होती है वहाँ पे भी आपको देखने के लिए मिल जाएँगे। एग्जाम्पल रखना है बेटा, एग्जाम्पल में क्या, और फ्री लिविंग होते हैं, ठीक है, और ये कुछ हमारे पास जो होते हैं कॉमनली कैसे होते हैं, वो पैरासाइटिक कंडीशंस को रिप्रेजेंट करते हैं। क्या होते हैं, कुछ हमारे पैरासाइटिक कंडीशंस में उनको भी रिप्रेजेंट करते हुए नजर आएँगे, ठीक है, कोई दिक्कत इसमें नहीं होगा। क्या होगा, कोई दिक्कत इनमें नहीं है। अब देखो, अब ये ऑर्डर नंबर दो गया, क्या गया, ऑर्डर नंबर दो गया। हमें क्या क्या पढ़ना था, हमें यहाँ पढ़ना था ऑर्डर वन, ऑर्डर दो, ठीक है। ऑर्डर टू में क्या है, ये सब ऑर्डर है। तो भैया ये बात जो है ना, ये जो सब ऑर्डर, इनको हमको नहीं पढ़ना है, मैं दिखा दे रहा हूं, आप स्क्रीनशॉट कर लेना, नोट कर लेना, क्योंकि नोट्स बना रहे हो नोट कर लेना, लेकिन इसको पढ़ना नहीं है, ठीक है, मैं बता रहा हूं पहले से, और आप, आप भी नहीं पढ़ना, बस रख लेना, कभी जरूरत पड़ेगा तो बताना। तो यहाँ पे क्या ऑर्डर नंबर एक हो गया, ऑर्डर नंबर दो हो गया। ऑर्डर नंबर हमारे पास दो का क्या है, रेहेब्डोकोएला का। ये रेहेब्डोकोएला को हम लोग क्या करते हैं, हम लोग तीन अलग अलग सब ऑर्डर में डिवाइड करते हैं, ठीक है। तो इनको आप याद कर लीजिएगा, क्या इनको याद कर लीजिएगा, स्क्रीनशॉट कर लो, क्या कर लो, स्क्रीनशॉट कर लो, कोई दिक्कत यहाँ से नहीं होगा। पहले इसको स्क्रीनशॉट कर लो, पहले इसको कर लो। बॉटनी की भी क्लास चलेगी बेटा, चिंता मत करो, ठीक है, हमने क्लियर कर लिया। अब यहाँ पे क्या है, सब ऑर्डर के बारे में बात कर रहा है। हमारे पास क्या है, नाइट्रो, क्या बोलते हैं, नाइट्रोपोरा। तो नाइट्रोपोरा हमारे पास है, ठीक है। नाइट्रोपोरा के अंदर एग्जाम्पल यहाँ पे दे रखा है, जिसको बोलते हैं कैटुनुला, क्या बोलते हैं, कैटुनुला। तो आप एग्जाम्पल कैटुनुला यहाँ भी रख सकते हैं और एग्जाम्पल कैटुनुला यहाँ भी रख सकते हो। तो यहाँ भी आप नोट करके लिख लीजिएगा कि आप परीक्षा में लिखेंगे ऑर्डर तो आपको यहाँ पे काम होना चाहिए। तो आप क्या करेंगे, वहाँ पे कैटुनुला के बारे में बात करेंगे, ठीक है। अब दूसरा ऑर्डर हमारे सब ऑर्डर हमारे पास क्या है, दूसरा सब ऑर्डर है हमारे पास जिसको बोलते हैं ओपी, क्या बोलते हैं, ओपी, क्या बोलते हैं, ओपी स्टडी, क्या बोलते हैं, यू, यू ओपी स्टैड्रोपोरा, ठीक, ओपी स्टैड्रोपोरा। तो ओपी स्टैड्रोपोरा जो है आप इनको याद कर रहे हो, और यहाँ पे हमारे पास जो एग्जांपल है वो क्या है, वो है माइक्रोस्टोमम। क्या है, माइक्रोस्टोमम। एक होता है मैक्रोस्टोमम, एक होता है माइको, क्या बोलते हैं, एक होता है माइक्रोस्टोमम, एक होता है माइक्रोस्टोमम, ठीक है। ये दोनों एग्जांपल जो होते हैं वो हमारे पास यहाँ भी जो रैब्डोकोएला है इनके अंदर आपको देखने के लिए मिल जाएंगे, ठीक है। तो आप इनको याद कर लीजिएगा, ये हमारे सब ऑर्डर हैं, तीसरा और ये सब ऑर्डर चौथा है, ठीक। तो कोई दिक्कत नहीं है, बारी बारी से इनको लिख लो, ठीक है। क्या करो, इनको बारी बारी से कर लो और स्क्रीनशॉट करने में आपको काम आएगा, ठीक है, मतलब नोट बनाने में। ओके ठीक है। अब देखो, अच्छा छुट्टी कर दें, चलो बस। तब कल से हम देखो, कल कहाँ पढ़ेंगे, इसका पार्ट टू देखेंगे। क्या देखेंगे, इसका पार्ट टू देखेंगे। और पार्ट टू में हम लोग कहाँ से स्टार्ट करेंगे, पार्ट टू में स्टार्ट करेंगे कल यहां से, ठीक है। क्या देखेंगे, जो हमारे पास क्या है, ओलियोकोलिया है, क्या है, यहाँ पे देखेंगे, क्या बोलते हैं इसको, इसको बोलते हैं एलो, क्या बोलते हैं, एलो एकोएला, एको एलो एकोएला के बारे में कल से क्लास देखेंगे पार्ट टू के अंदर, ठीक है। तो कल मिलिएगा ठीक इसी टाइम से यहाँ पे हमारे साथ, ठीक है। जितने बच्चे हैं दो पार्ट में ये वीडियो आपको मिलेगा, ठीक है। काफी लंबा हो जाएगा क्योंकि समझाने में टाइम लग रहा है, काफी लंबा हो जाएगा। तो कल एक क्लास इसको देख लीजिएगा, आपको क्लियर हो जाएगा, ठीक है बेटा, कोई दिक्कत नहीं है। ये पार्ट वन है और इसके बाद हम लोग पार्ट टू डिस्कस कर लेंगे ढंग से, ठीक है। हाँ कॉलेज जाना है इसलिए बोल रहा हूं, नहीं मुझे क्या, मत पढ़ो, चलो शुरू कर लो, हमको क्या। ठीक है ठीक है, जाओ जाओ सब लोग जाओ, ठीक। सारे बच्चे वीडियो को लाइक वाइक करके जाएंगे, सब लोग जितने लोग हैं लाइक शेयर कर दो ग्रुप ग्रुप में, ठीक है। मिलते हैं कल बेटा, तब तक के लिए अपना ध्यान रखिएगा। शाम को छह बजे से क्लास है, हम देख रहे हैं वहां पे क्या बॉटनी वायरस वाला देख रहे हैं। आज हम लोग पढ़ेंगे क्या, हमको कल हमने टीएमबी देखा था, मतलब उसके पहले आज देखेंगे बैक्टीरियोफेज को। क्या देखेंगे, बैक्टीरियोफेज को देखेंगे, ठीक। तब तक के लिए आपसे विदा लेते हैं बेटा, take care, bye bye and जय हिंद।